हेलो एंड वेलकम इस वीडियो में आप सीखेंगे माइनस पांच बटे साथ और एक बड़े दो के मध्य परमेश सिंख्यां ग्याक करना कितने भी परमेश सिंख्या हो सकती पांच हो सकती दस हो सकती हैं लेकिन कैसे इनके बीच निकाले आएए देखें ऐसे questions में सबसे पहला हमें ये देखना होता है कि जो इनका denominator यानी हर है वो एक जैसा होना चाहिए लेकिन ऐसा तो नहीं है ये 7 है और ये 2 है तो हमें क्या करना है कि जो इनका denominator है उसको एक जैसा बनाना है ये हमारा पहला काम है तो हम क्या करेंगे हमें निकालना है माइनस पांच बटे साथ और एक बटे दो के मध्य कुछ परमे संख्या है चलो मान लो कि हमें पांच परमे संख्या याद करनी है पहला काम क्या है कि इनके हरों को एक जैसे बनाओ, तो हमें क्या करना है, कैसे बनेगा, यानि ये 7 और ये 2 है, तो एक जैसे कैसे बनेगा, देखो, इनका लो LCM, तो 7 और 2 का LCM होता है 14, यानि 14, इसको 14 मनाओ और इसको 14 मनाओ, तो इसके लिए 2 का उपर नीचे मल्डिप्ला करो और सीधी भाषा में अगर हम देखें तो यह टू है इसका उपर नीचे मल्डिप्लाई करो और यह सेवन है इसका यहां उपर नीचे मल्डिप्लाई करो तो यह हो जाएगा देखो हमने two का उपनीचे मल्डिपलाई किया और इसमें हमने seven का उपनीचे मल्डिपलाई किया और इसके मद्ध्य हमें ज्याद करनी है पांच पर्मे संख्याएं तो अभी तक सब clear है एक एक step ये हो जाएगा पांच दूने दस और साथ दूने चौदा और ये हो जाएगा साथी कम साथ और साथ दूने चौदा और इसके मद्दे हमें ग्याद करना है पांच पर्मे संख्या है तो ये जो नमबर्स हैं अब इनमें कनवर्ट हो गये हैं और अब जो इनका डेनोमिनेटर है यानि हर एक जैसा हो गया है ये भी 14 है ये भी 14 है तो इनके मद्दे हम बड़े आराम से संख्या है रख सकते हैं ये माइनस 10 है और ये 7 है इनके माइनस 10 और 7 की बीच में कौन कौन से संख्या ही होती है ध्यान रखना ये 10 माइनस में है अगर हम नमबर लाइन को देखें संख्या रिखा को देखें तो संख्या रिखा में ये होता है 0, 0 के दाइए तरफ प्लस वाले होते हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 और दाइए तरफ माइनस वाले होते हैं माइनस 1, माइनस 2, माइनस 3, माइनस 4, माइनस 5, माइनस 6, एक उनल waż और इस तरह से है है तो इनके बीच में आप देख सकते हैं सारी संख्याई होती है है तो यहांसे कोई भी आप पिक कर सकते हो पांच पुछा है तो पांस निकालेंगी ऑज़ाएंगी तो तो क्या होगा फाइनल आंसर तो इनके मद्द्ध में तो ये मैनस 9 है मैनस 9 अपन 14 मैनस 8 अपन 14 मैनस 7 अपन 14 मैनस 6 अपन 14 इस तरह सम लिखते जाएंगे इवन 0 भी इसमें है तो आप चाहों 0 अपन 14 लिख सकते हो बाद में 0 ही हो जाएगा और इसके बाद प्लस वाली 1 अपन 14, 2 अपन 14, 3 अपन 14 ये सारी आप लिख सकते हैं ठीक है न यहाँ पर 6 अपन 14 यहाँ तक आप लिख सकते हैं तो 5 पूचा है लेकिन आप उससे भी ज़्यादा लिख सकते हैं और केवल 5 पूचा है तो इन में से कोई भी 5 संख्याय लिख सकते हैं और एक और ध्यान रखना बुक के पीछे का आंसर हो सकता है कि इससे डिफरेंट हो क्योंकि आप खुद सोयम देख सकते हैं कितने सारी नहीं दोनों से इख है तो इसको हम और simplify कर सकते हैं जो कट रह एक और सकते हैं। 3 पते 7 इस तरह से ठीक है तो एंसर आगया तो आपको सब देंसर आया होगा कि कैसे एक संख्या माइनस हों next मैं एक संख्या मैंट कि साथ यह था यह सी बना है किरिक जिक सोसते हैं कि यह तो साथ यह दास है वोans साइन पर ध्यान नहीं देते हैं लेकिन माइनस साइन यहां पी इंपॉर्टेंट है कि वहलों साथ और दस होता तो फिर हमें कुछ और करना पड़ता यानि क्योंकि इसके बीच में फिर आठ और नौ आते बस बर क्योंकि माइनस है तो इनके बीच में बहुत सारी संख्याइं आ सकती है तो आपको इस समझ आये होगा थैंक्स वर वाचिंग